Hey hello friend, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम क्या करेंगे कि firebase को अपने एंड्रॉयड के प्रोजेक्ट के साथ कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो मैंने एक अपना एंड्रॉयड प्रोजेक्ट खोल रखा है, ठीक है, एक डमी प्रोजेक्ट है। तो इसको मैं अपने firebase database के साथ कनेक्ट करूंगा। और firebase database के बारे में मैंने बिल्कुल डिटेल में वीडियो बना रखी है, इससे पहले वाली वीडियो है, या फिर आप प्लेलिस्ट में भी चेक कर लेना, या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, तो वहाँ से भी आप उसको देख लेना कि मैंने firebase database को बिल्कुल डिटेल में समझाया है कि वो कैसे यूज़ होता है, क्यों यूज़ करते हैं, कहाँ पे यूज़ करते हैं। इन सभी क्वेश्चनों के जवाब उसको आपको उस वीडियो में मिल जाएंगे, ठीक है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो पहले जाके उस वीडियो को देखिए, फिर ये वीडियो देखना, ठीक है। तो आपको अच्छी तरह से समझ आएगा कि firebase का हम क्यों यूज़ कर रहे हैं, क्यों मैं इसको कनेक्ट कर रहा हूँ अपने एंड्रॉयड प्रोजेक्ट के साथ, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा कि अपने एंड्रॉयड जो ये मेरा प्रोजेक्ट बनाया हुआ है, ठीक है, तो इसको मैं अब अपने firebase के साथ कनेक्ट करूंगा, firebase database के साथ, ठीक है। तो कनेक्ट करने के लिए क्या करूंगा मैं, ये देखो टॉप में देखो यहाँ पे होएगा टूल, टूल बार है, टूल बार में देखो यहाँ पे आएगा firebase, ठीक है, ये आपको firebase मिलेगा, इस पे मैं करूंगा क्लिक। तो देखो यहाँ पे देखो firebase की लिस्ट मिल गई है, राइट हैंड साइड पे आपको लिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो काफ़ी सारी लिस्ट है, ऑथेंटिकेशन है, रियल टाइम डेटाबेस है, क्लाउड फायर स्टोर है, ठीक है। तो ये सब फीचर्स आपको मिलेंगे firebase के थ्रू, ठीक है। तो ये सब फीचर किस चीज़ के हैं, डेटाबेस के हैं, ठीक है। तो मैंने क्या करना है कि अभी इसको सिंपली कनेक्ट करूंगा अपने प्रोजेक्ट को अपने firebase के साथ, ठीक है। तो उसके लिए क्या करूंगा, ऑथेंटिकेशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखो यहाँ पे आ रहा है authenticate, authenticate using Google sign in, using Facebook login और using a custom authentication system, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या करना है कि मैं लो, साइन इन पे करूंगा तो यहाँ पे देखो आ गया authentication using Google sign in, ठीक है। तो मैं गूगल साइन इन से इसको कनेक्ट करूंगा, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहला स्टेप है यहाँ पे देखो यहाँ पे स्टेप्स बन के आ जाएंगे, ठीक है। Connect your app to Firebase, ठीक है। तो ये जो मेरी ऐप है इसको मैं क्या करूंगा, firebase के साथ कनेक्ट करना है। तो यहाँ पे आ जाएगा कनेक्ट टू firebase, तो एक बटन बन के आया, तो इस पर मैंने सिंपली एक क्लिक कर देना है। तो क्लिक करूंगा तो देखो मेरा एक विंडो खुल जाएगी, मेरे firebase console पे ले जाएगा ब्राउजर पे, ठीक है। तो ये यहाँ पे डायरेक्ट मेरे को ले जाएगा। देखो यहाँ पे वो मेरा firebase console वहां से डायरेक्टली मेरे को यहाँ पे ब्राउजर पे विंडो ओपन करवा दिया, ठीक है। तो यहाँ पे आया हुआ है, यहाँ पे क्या लिखा है, choose a project to continue, ठीक है। तो अगर आपने ऑलरेडी प्रोजेक्ट बने पड़े उसी के साथ कनेक्ट करना है तो आप कर सकते हो, अदरवाइज आप नवा प्रोजेक्ट भी क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं नवा प्रोजेक्ट ही क्रिएट करूंगा, ठीक है। तो क्योंकि मेरी ऐप नवी ऐप है, ठीक है, ये मेरी अलग ऐप है, तो मैं इसको उसके साथ ही कनेक्ट करना चाहूंगा। तो मैं क्या करूंगा, ऐड प्रोजेक्ट पे क्लिक करूंगा। ऐड प्रोजेक्ट पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे आ गया कस्टम लिस्ट व्यू, जो कि मेरे प्रोजेक्ट का नेम है, ठीक है। ये देखो मेरे प्रोजेक्ट का नेम क्या है, कस्टम लिस्ट व्यू, ठीक है। टॉप में दिख रहा है ना आपको, तो ऑलरेडी वहां पे उठा लिया इसने कस्टम लिस्ट व्यू, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, आ, मैं यहाँ पे करूंगा कंटिन्यू पे क्लिक।
ठीक है, यहाँ पे आ गया Google analytic for your Firebase project. तो यहाँ पे मेरा गूगल एनालिटिक कर रहा है, तो ठीक है, यहाँ पे सब कुछ ठीक है। तो यहाँ पे मैं करूँगा कंटिन्यूज। अब कंटिन्यू करने के बाद क्या आएगा, चूज एक चूज और क्रिएट गूगल एनालिटिक अकाउंट, ठीक है। तो इसको मैंने कुछ नहीं छेड़ना, यहाँ पे बाय डिफॉल्ट कस्टम लिस्ट भी रहने दूंगा। और एनालिटिक लोकेशन, तो यहाँ पे हमने लोकेशन सेट करनी है, यहाँ पे इंडिया, आप चाहे जिस भी कंट्री में हो वहाँ की लोकेशन सेट कर देना। तो मैं अपनी लोकेशन के अकॉर्डिंग इसको इंडिया सेट कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे आपने एक्सेप्ट कर देने हैं तीनों चीज़ें, ठीक है। उसके बाद कर देना है क्रिएट प्रोजेक्ट। अब जब जब आप क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे प्रोसेसिंग होने लग जाएगी, मतलब कि आपका प्रोजेक्ट जो है वो क्रिएट होना स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिकली आपका firebase पे प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो इसके इसके लिए आपको कुछ आ, कुछ फालतू काम करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली गूगल ही आपको अपने आप प्रोजेक्ट क्रिएट करके दे देगा, ठीक है। तो ये एक बिल्कुल सिंपल वे है यार कि अगर आपको अगर डेटाबेस क्रिएट करना है तो सिंपल सा वे है कि ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाता है, ठीक है। बस आपको कुछ बातों का जो इंपॉर्टेंट बातें उन चीज़ों का पता होना चाहिए तो आसानी से बना सकते हो, ठीक है। तो देखो आ गया custom list view, your new project is ready, ठीक है। तो ये मेरा, मेरा प्रोजेक्ट क्रिएट हो गया सक्सेसफुली। अब मैं करूंगा कंटिन्यू पे क्लिक। तो देखो अब मेरा प्रोजेक्ट जो क्रिएट हो गया ना, अब मैं कहाँ जाऊंगा, डायरेक्ट अपने अपने जो मेरा प्रोजेक्ट क्रिएट हुआ है उसके अंदर चला जाऊंगा डायरेक्टली, ठीक है। तो देखो अब ये मेरा डेटाबेस ओपन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा your Firebase Android app has been created in Firebase, ठीक है। तो मतलब कि जो मेरी ऐप है उसका प्रोजेक्ट जो है वो firebase में क्रिएट हो गया, मतलब कि मेरा डेटाबेस बन गया, ठीक है। तो अब मैं क्या करूंगा, कनेक्ट पे क्लिक करूंगा। तो देखो फ्रेंड्स, मेरे को स्क्रीन पे ये मैसेज आ रहा है कि your Android studio project is connected to your Firebase Android app. तो मतलब कि यहाँ पे क्या कह रहा है कि इसने मेरे को मैसेज शो कर दिया कि आपका जो एंड्रॉयड की ऐप है वो firebase के साथ सक्सेसफुली कनेक्ट हो गई है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पे इसने लिखा है you can now use Firebase to your project, go back to Android studio to start using one of the Firebase SDK. तो मतलब कह रहा है कि अब आप अपने androidstudio पे वापस चले जाओ और आपने जो भी काम करना है वहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो। आपका जो डेटाबेस है वो क्रिएट हो चुका है सक्सेसफुली, ठीक है। तो हम चलते हैं वापस अपने androidstudio पे। तो देखो फ्रेंड्स, मैं वापस आ गया हूँ अपने androidstudio पे। तो देखो फर्स्ट वाली लाइन क्या थी, फर्स्ट स्टेप क्या था, connect your app to Firebase, तो ये कनेक्टेड हो गया, ठीक है। अब सेकंड सेकंड स्टेप क्या है इसका, add the Firebase authentication SDK to your app, ठीक है। तो ये भी हमने ऐड करना पड़ेगा एसडीके, ठीक है। तो यहाँ पे मैं add the add to Firebase मतलब इस बटन पे क्लिक करूंगा।
और ये जो चीज़ें आ रही है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें है। अगर आपने इसको मिस कर दिया ना तो आपके प्रोजेक्ट में काफ़ी सारी एरर्स आ सकती है। क्यों? क्योंकि ये सब चीज़ें, ये है एक डिपेंडेंसी, ठीक है। तो ये क्या करेगा कि गूगल जो है ऑटोमेटिकली ये सब डिपेंडेंसी आपके जो android studio का प्रोजेक्ट है ना, इसके अंदर सेव कर देगा ये सारी डिपेंडेंसी। बस आपने क्या करना है, एक्सेप्ट चेंजेस। तो एक्सेप्ट चेंजेस जब आप करोगे तो ये बैकएंड पे ऑटोमेटिकली आपके प्रोजेक्ट में सारी डिपेंडेंसीज को ऐड कर देगा। तो देखो यहाँ पे प्रोसेसिंग स्टार्ट हो गई है। तो मतलब आपको कुछ नहीं करना, जो आपका जो हमारी ग्रीडल फाइल होती है, ठीक है, जहाँ पे हम डिपेंडेंसी ऐड करते हैं, तो वहाँ पे ये प्रोजेक्ट ऑटोमेटिकली सारी डिपेंडेंसी ऐड कर देगा जो कि हमको firebase के लिए चाहिए होती है, डेटाबेस के लिए चाहिए होती है। जो जो डिपेंडेंसी चाहिए होती है वो सब कुछ ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगी। और मेक श्योर कि आप इसको मिस ना करें, अगर आपने इसको मिस कर दिया तो आपका डेटाबेस से कनेक्शन नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखना। तो देखो फ्रेंड्स, डिपेंडेंसी हो गई है ऐड, तो यहाँ पे क्या आ गया, मैसेज ग्रीन टिक लग गया, मतलब कि सक्सेसफुली हो गया, डिपेंडेंसी सेटअप करेक्टली, ठीक है। तो यहाँ पे डिपेंडेंसी जो है हमारी ऑटोमेटिकली सेट हो गई है, ठीक है। तो ये ग्रीन टिक आ गया। अब बस अब और कुछ नहीं करना, और, और सब कुछ तो इसके कोड्स वगैरह जब आपने अपनी ऐप को, जब आप अपनी ऐप में कोई भी, जब आपने प्रोग्रामिंग करोगे तो उसके लिए ये सब कोड है। तो ये जब आप नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जब हम अपने ऐप में, जब हम लॉगिन नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे कि हम अपनी ऐप को लॉगिन करवाएंगे, लॉगिन या फिर रजिस्टर करवाएंगे, तो वहाँ पे ये सब कोड यूज़ होंगे, ठीक है। तो इन कोड को हम आगे यूज़ करेंगे। तो अभी के लिए मैंने आपको बताना था कि हम अपने एंड्रॉयड ऐप को अपने firebase के साथ कैसे कनेक्ट करते हैं। तो अब मैंने आपको बता दिया, ये दो स्टेप थे, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप थे। फर्स्ट वाले में हमने अपने आप को क्रिएट, प्रोजेक्ट को क्रिएट करा और सेकंड वाले में क्या करा, डिपेंडेंसी ऐड करी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती है किसी भी एंड्रॉयड ऐप के लिए, ठीक है। तो ये दो स्टेप थे और बिल्कुल मैंने आसान भाषा में आपको समझाया। होप्स हो कि आपको समझ में आ गया हो। अगर आपका कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट कर देना या फिर मेरी मे, मुझे मेरे को मेल भी कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो ना तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर देना और शेयर कर देना वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जिसको इसके बारे में कुछ नॉलेज नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। तो थैंक यू सो मच.